Smart and legal guidance. Download the application now.
नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा आपको बताने वाला हूं। अगर आप जुडिशरी के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो ना, तो अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के सामने एक फैक्ट सामने आया है। हालांकि ये जो फैक्ट है ना, ये पहले अभी 2023 में दोबारा एक सामने आया था। इसके अंदर क्या हुआ था कि एक स्टेट थी अपना हिमाचल प्रदेश, इनके द्वारा 2013 के अंदर अपना सिविल जज जूनियर डिवीजन को सिविल जज को अपॉइंट करने का नोटिफिकेशन जारी किया जाता है 8 सीटों के लिए। ठीक है, अब आप लोग मुझे बताओ कि 8 सीटों की वैकेंसी निकाली है तो 8 कैंडिडेट को ही तो चुना जाएगा कि जो बच्चा अपना प्रीलिम्स का पेपर क्लियर करके आएगा, मेंस का क्लियर करेगा, इंटरव्यू क्लियर करेगा और उसका अपॉइंटमेंट होगा 8 बच्चों का ही, जिनका मेरिट लिस्ट में नाम 8 में आएगा। ठीक है, अब 8 की बजाय अगर मान लो Public Service Commission Himachal Pradesh and high court अगर मान लेते हैं 8 की बजाय 10 बच्चों का अपॉइंटमेंट कर लेते हैं, जो 10 लोग अपना मेरिट लिस्ट पे आए होंगे, 10वें 9वें नंबर पे भी और 10वें नंबर पे भी, 9 और 10वें नंबर के बच्चों को भी चलो पिक कर लिया जाता है, चलो तुम भी आ जाओ। तो ऐसे केस में क्या ये इलीगल माना जाएगा या नहीं माना जाएगा, इसके ऊपर भी dispute Supreme Court of India के सामने बहुत क्लियर शब्दों में आया है। अगर मैं आपको सामने क्लियर तौर पर बताऊं तो ये डिस्प्यूट अपना सुप्रीम कोर्ट के सामने आया है। अगर मैं केस का नाम बताऊं, Vivek Kait and another versus state of Himachal Pradesh and others 2023, Supreme Court of India ने इस पर्टिकुलर इशू को डिसाइड करा है। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के सामने मुद्दा ये आया था कि भाई देखो जज साहब, ये जो दो कैंडिडेट्स को ना एक्स्ट्रा यहाँ पे अपॉइंट करा गया है हिमाचल प्रदेश सिविल जज जूनियर डिवीजन के तौर पे, सीटें निकाली थी 8, अपॉइंटमेंट हुए हैं 10। तो ऐसे केस में सुप्रीम कोर्ट आप बताइए कि क्या माना जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर बोला कि भाई ये इलीगल है, ऐसा अपॉइंटमेंट इलीगल है, एक्सेस में अपॉइंटमेंट करना इलीगल है। दूसरी बात, ये अपॉइंटमेंट करा क्यों गया था, यहां पे इनके द्वारा एक्सप्लेनेशन ये दी गई थी कि भाई देखो जज साहब, 2013 में जो हमने एडवर्टाइजमेंट निकाला था हिमाचल प्रदेश जुडिशरी के रिगार्डिंग, उसमें क्या हुआ था ना कि 2 सीटें और निकल के आई थी, 2011 की एंटिसिपेटेड सीट्स और आई थी, इसीलिए हमने 8 का निकाला, हमें बाद में पता लगा अरे 2 सीटें खाली रह गई और 2 सीटों को और भर दो, तो हमने इसीलिए 8 की बजाय 10 बंदों को चुन लिया था और सीटें नोटिफिकेशन में निकाली थी, हमने एडवर्टाइजमेंट में निकाली थी 8 सीटें, हमने अपॉइंटमेंट कर रहे थे 10 सीटें। तो इसी बात के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने क्लियर शब्दों में बोला कि ये जो 2 सीटें तुमने एक्स्ट्रा अपॉइंट करी है ये इलीगल है, तुमने एडवर्टाइजमेंट तो शो करा 8 का, अपॉइंटमेंट तुम कर रहे हो 10 का, तो ये कहां का वैल्यूएबल चीज मानी जाएगी। तो honourable justice CT Ravishankar ji and honourable justice Sudhanshu Dhulia ji, ये honourable Supreme Court of India के अंदर बैठे हुए ये अपना पर्टिकुलर इस केस की सुनवाई कर रहे थे। इन्होंने बोला ये जो पर्टिकुलर हरकत करी गई है ये इलीगल है। एंड मुद्दे वाली बात ये समझिए आप, अब यहां पे क्या हुआ था कि जो 2013 की बात है भाई देखो, यानी कि 2013 से 2023 आ गया है, 10 साल इनको अपॉइंटमेंट में हो गए हैं, 8 बंदों को तो हो गए, वो तो वैलिड है, लेकिन जो 2 बंदे हैं वो अपना 10 साल तक अपना अपॉइंटमेंट, वो अपना सीट अपनी जमा चुके हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कहा कि ऐसे केस में हम इनको पोस्ट से बाहर नहीं निकाल सकते हैं। क्यों? क्योंकि भाई इनको 10 साल से ज्यादा यहां पे एज अ जज के रूप में, एज अ civil judge के तौर पे अपना टाइम पीरियड हो चुका है, तो हम इनको जो है अनसीटेड नहीं कर सकते हैं, इनको जज की चेयर से बाहर नहीं निकाल सकते हैं, सिर्फ इसलिए भाई इनको जो है 10 साल हो चुके हैं। और यहां पे जो इनका इरेगुलरिटी हुई है, जहां पे जो अपॉइंटमेंट में इरेगुलरिटी हुई है भाई वो तो कमीशन ने करी है, ठीक है, हाई कोर्ट की साथ में करी है। तो वैसे केस में जो दो कैंडिडेट को अपॉइंट करा गया है उनकी क्या गलती? उन्होंने तो अपना प्रीलिम्स क्लियर करा, उन्होंने अपना मेंस क्लियर करा, उन्होंने अपना इंटरव्यू क्लियर करा और 1 से 10 के लिस्ट में उनका नाम 9वें और 10वें नंबर पे आ गया, ठीक है, तो उनकी तो कोई गलती नहीं है। उन कैंडिडेट को क्यों सफर करना पड़ेगा, बल्कि उन्होंने 10 सालों तक अपनी सीटें जमा भी ली है और उसके बाद 10 सालों बाद तो हम उनको हटा दें, तो ये कहीं का इंसाफ होगा? तो ऐसे केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह मना कर दिया कि हालांकि ये इलीगल है बट ये इरेगुलरिटी में आ जाता है। ये जो इरेगुलरिटी है ये कैंडिडेट्स के द्वारा नहीं करी गई है, ये कमीशन के द्वारा करी गई है और कैंडिडेट तो अपना ड्यूटी 10 सालों तक से अपना निभा रहे हैं सच्चे तौर पे, तो इसलिए हम उनको नहीं निकालेंगे। और दूसरी बात, ये पब्लिक इंटरेस्ट के खिलाफ भी जाता है, तो ये सुप्रीम कोर्ट ने अपनी रीजनिंग दी है। यही बात अपना हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट ने भी बोली थी जब ये मुद्दा हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट के सामने आया था। जब तो तुम सुप्रीम कोर्ट में जाओगे, एकदम तुम सीधा सुप्रीम कोर्ट में तो जा नहीं सकते। तो हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट ने भी बोला, सुप्रीम कोर्ट ने भी हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट की बात को एग्री करा कि हाँ ये कमीशन की इरेगुलरिटी है, कैंडिडेट का कोई गलती नहीं है। अब ऐसी चीज एक और बार हुई थी 2023 के अंदर, अगर मैं जजमेंट का नाम बताऊं, Sivanandan CT and others versus state versus high court of Kerala 2023 supreme court. यहां पे क्या हुआ था कि भाई डिस्ट्रिक्ट जज का अपॉइंटमेंट हुआ था, डिस्ट्रिक्ट जज का अपॉइंटमेंट की मैं बात कर रहा हूं, डिस्ट्रिक्ट जजेस का अपॉइंटमेंट हुआ था, उनमें से कुछ डिस्ट्रिक्ट जजेस का जो अपॉइंटमेंट था वो इलीगल घोषित करा गया, इलीगल घोषित करा गया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने फिर भी उन डिस्ट्रिक्ट जजेस को बाहर निकालने से मना कर दिया, यानी अनसीट करने से मना कर दिया, सिर्फ इस वजह से क्योंकि उनको अपनी डिस्ट्रिक्ट जज की चेयर पर बैठे हुए 6 साल बीत चुके हैं। इस वजह से ऐसे कैंडिडेट्स को हम बाहर नहीं निकाल सकते। इसको हम मानते हैं कि कमीशन की गलती थी, हम मानते हैं कि कमीशन ने इरेगुलरिटी करी थी, बट सॉरी कुछ नहीं हो सकता है। तो ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने अपनी रीजनिंग दी। अब आप लोग मुझे अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताइएगा, ये कितना सही है कितना गलत है। ये बहुत सीरियस इशू है या बहुत इंपॉर्टेंट इशू है कि भाई ऐसे तो यार जो बच्चों ने अपना मेरिट लिस्ट पर जिनका नाम आया था उन सबको अपॉइंटमेंट में ले लो, तो उनको क्यों नहीं लिया? केवल आपने 9वें 10वें नंबर के 10 सीटें, तुम्हारे को 2 सीटें और भरनी थी, चलो उनको पिक करके तुमने हायरिंग कर ली है। तो ये मेरे हिसाब से गलत होगा या सही होगा, ये आप लोग अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताओगे, उसी से आंसर निकल के आ जाएगा। तो आप लोग मुझे अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर बताइएगा। और केस का नाम है Vivek Kaith KAISTH and another versus state of Himachal Pradesh and others 2023 supreme court. और एक और जजमेंट मैंने रेफर करा था केरला के अंदर जो ये डिस्ट्रिक्ट जज का अपॉइंटमेंट हुआ था, वो भी मैंने आपको शिवानंदन वाला वो भी आपको मैंने रेफर कर दिया है। तो आप लोग मुझे बताइएगा अपना पॉइंट ऑफ व्यू। बाकी 10 सालों तक अगर सीटें जमा लोगे तो तुम्हारा इलीगल तरीके से भी तो तुम्हारा अपॉइंटमेंट हुआ है ना, 10 सालों तक सीटें अगर जमा लोगे तुम, भाई बढ़िया है, तुम लोग सीट से नहीं निकाले जाओगे। डिस्ट्रिक्ट जज की बात है, 6 साल तक अगर तुम सीट अपनी अपनी जमा लोगे, तुम्हारा अपॉइंटमेंट जो है डिक्लेयर अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं होगा, तुम्हें बाहर नहीं निकाला जाएगा। ये तो यही शो कर रहा है, तो उसको तो अपॉइंटमेंट हमारा वैलिड मानी जाएगी। जो बात आएगी वो कमीशन के ऊपर आएगी, वो देख ली जाएगी बाद में, कोई दिक्कत नहीं है। तो इससे तो यही शो किया जा रहा है। तो आप लोग मुझे अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताइएगा कि आप कितने बात से एग्री करते हो, कौन सी बात से एग्री नहीं करते हो। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर जरूर करना, ये बच्चों के कैरियर के ऊपर भी बात है। जो बच्चा अपनी पूरी मेहनत से प्रीलिम्स, इंटरव्यू, मेंस देता है ना, तो उसके ऊपर सबके ऊपर बात है। तो प्लीज अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर बताइएगा। बाकी मिलता है नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you.